मुझा करते हैं एक हिंडुस्तायन की सबसे मारूफ इस्टेट यानि गुजराग की बात करने जा रहे हैं जहां कि ये सियासी हानाग पर हम गोर खौस करेंगी हम आपको ये बता दे कि गुजराग में कुछ शहरों में कार्परिशन की इंतखाबात होने जा रहे हैं इनमें गोद्रा, बरुच और आयमादाबाद भी शामी हैं इस इंतखाबात में खास बात ये हैं कि पहली मर्तमा यहां पर गुजराग में मोदी और अमिश्या के गुजराग में मजली से इत्यादिल मुस्लिमी क्यामत हुई हैं यह वो जमात हैं जिसने हाल ही में बिहार में अपना प्रेट्चम लहराया और एक बड़ी कामयादी हासिल की पाच अराकी नहीं मुंतखाब हुए उसके बाद यह जमात अब सीधे गुजराग पहुची हैं गुजराग में चंद रोस खबल ही यहां के रुकने पार्लिमेंट आलिव जमाप इम्तिया चिलीज साथ और बंबिल के रुकने असम्बली जो सादिखा रुकने असम्बली हैं वारिस पठाण साथ यह दोनों गुजराग के लिए थे जहां कर वाइना करने के बाद इनका जिस अंदाज से इस्तक्बल किया महा के लोगों ने गोया ऐसे मैसुस हुआ कि मजलिस पहले से ही महा पर अपने ख़दम जमाय हुए थी उसके बाद खायदे मुतरंग आली जनाब बेरिस्टर असदुदिन अविसी साथ दो रोस कर भी महा पहुँचे उन्होंने दो जल्सों से खिताब किया दोनों जन्सों में अववाम का जो हुजियूम था जो सरों का समन्ध हमें देखने को मिला और जो मीडिया की रिपोर्टे आई उससे गोया ऐसा मैसुस होता है कि गुजरात में मजलिस बहुत बढ़ी ताखत बनकर उबनने वाले है जहां तक मजलिस के बारे में आपको बता दूँ कि मजलिस हैतरबाद की छोटी जमात कहकर उसे मुखाति किया जाता था कॉंग्रेस, NCP और डिगर सेकुलर जमाते कभी भी मजलिस इत्यादिन मुस्लिमीन को अपने मुखाबिल का नहीं मानती थी यही बात थी कि बहार में किसी बड़ी सियासी जमात में मजलिस के साथ इत्याद करना मुनासिद नहीं समझा। इसी तरह उत्तर परदेश में भी मजलिस का वही मामला था। लेकिन जैसे ही खायद मुतरम बिरिस्टर असदो दिन अवेसी की शक्सियत निकरती गई। दिन पर दिन इतनी निकरते गई कि हधराबाद के बाद औरंगाबाद में मजलिस को इबली करने दिन गी। यहां पर एक रुखने असम्बली मुंतखब वह औरंगाबाद से और दूसरा रुखने असम्बली हुआ था वह में से। दो रुखने असम्बली के बाद यहां पर 26 कार्मिटर मुंतखब है। और उसके बाद तो जमात बहुत ताख़तवर होगी महाराश्टर में। के बाद गुजरात में इस जमात के अमद में वहां के लोगों ने हातो हत लिया। दरसल वज़ा यह है कि गुजरात में कॉंग्रेस और बीजीबी गलावा तीसरा वहास कोई ताख़त नहीं था। और लोग मजबूर थे कॉंग्रेस की तरफ पूरती ना रहे। खासतर पर मुसल्मान और पस्वांदा तबखात एक तरफ रोटिंग कॉंग्रेस को करते थे। लेकिन पच्छिस बरसों तक बीजीबी को इक्तेदार से हटाने में कॉंग्रेस नाकाम रही। हट तो यह हुई कि पार्लिमेंट की जितनी निशीष्टें पूरी की पूरी निशीष्टें वहां पर बीजीबी एक तरफ जीत आसिल करने में काविया। इस मर्कबा मुसल्मान गई है। और गोया अब तो ऐसी रिपोर्टे आ रही है कि एक वाट से 20-30 मीद मान और किसी किसी वाट से तो पचास-पचास खायश मन है तो टिकेट मान रहे हैं। जहां पर टिकेट देने भी चालेंजिंग मेंटर हो गया है। जिस तरह अंगबाद में इस से खबल हुआ था। पर टाखत ना हुगरें। इसके लिए वो तमान इंतजाबार करते हैं। कॉंगरेस वहाँ पर जो ओटो को लेती हैं। उन्हें एसास है कि वो किस ख़र किस तादाद में उत ले सकती है। वोस उसका एक डायरा बनाके फिक्स कर दिया गया है। और गुजरत में एक तरफा उमत जा लिया। लेकिन बेरिश्कर असाद अभी अविसी साहब ने गुजरत की सरजमीन से खड़े होकर का कि मजलिस किसी से डरती नहीं, किसी से खौपज़दा नहीं होती। और हम हरिक का मुखाबला करने के लिए तया है। आज सियासी शमूर पैदा हो रहा है। जो मुसल्मान कल तक सियासत में सिख़भ हो चुके थी। अब आएस्ता आएस्ता सियासत से खरीब हो रहे है। खासतर पर नमजबान तबखा मजलिस को जिस ताखस से मुखबत कर रह है। उससे एहसास होता है कि इस जमात का मुस्तखबिल बहुत शानदार रहने वागा है। गुजरात में अगर इंतिखाबान में मजलिस इत्याद मुस्लिमिन को अच्छी खासी निशिश्ते हासिल हो सकती है। तो ये बिलकुल अंदादा लगाया जा सकता है कि मुस्तख़ की उन्हें पूरी ताकस से उबर ना होगा। गोया ऐसा महसूस होता है कि अगर हर रियासत में जिस तरह आज राचिस्तान हो गया है। पच्छी बंगाल हो गया है। और दिगर रियासतों में मद्या परदेश हो गया है। यहाँ पर भी लोग चाहते हैं कि खा लोग अपने वर्कर्स की जरूरत नहीं है क्योंकि लोग आइटमेटिक इस से जोग जाते हैं। लोग सोशल मेडिया की मारफ़त असस साब अकबर साब इनके दीवाने हो चुकी हैं। और यही वज़ा है कि अलग अलग रियासतों में जो लोग मुक्तलिफ सियासी जमातों को चोड़कर मजलीश से अपना नाता चोड़ रहे हैं। वो जानते हैं कि मजलीश का मुस्तक्बिल बहुत शांदार होगा। और यह देखने में आएगा कि आने ओले वक्तों में मजलीश एक बहुत बड़ी सियासी जमात बनकर अबरेगी। और यह जो सेकुलर जमाते जो कल तक मजलीश को अपने गिंते में नहीं लेती थी। यह मजबूर होना पड़ेगा कि आप मगर मजलीश के यह इंतिखावात नहीं जी सकते। ठीक ऐसी सिच्वेशन गुजरात में भी होनी जा रही है। जिस तरह बिहार में होई थी। हाई यह इंतिखावात में आपने देगा होगा कि मजलीश ने सिर्फ 20 निशिच्व पर अपने विबार अड़े किया है। और पाच पर कामया भी हासिल की और पाच निशिच्व तैसी ती जहां पर सिकट और ठट बढ़ते। गोई इससे मैसूस होता है कि मुसल्मानों का एक बड़ा तबखा वालकि यह कहन कि मुसल्मान जहां पर अक्सियत में वो मजली से जुड़ रहे हैं मजली से मुहबत कर रहे हैं अगर गुजरात में ये बिहार की तरह वरंगाबाद की तरह तारीफ दोलाएगी तो मैं समस्ता हूं हुदुस्तान भर में मजली से बड़ी ताखत बंदर उबरेगी हम इस त झाल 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 झाल